Hello friends, welcome to all in this video. दोस्तों ये maths का वीडियो रहेगा जिसमें हम Practice set सॉल्व करेंगे, ठीक है। एंड ये Practice set जो है वो आपका JBT पेपर और Non Medical के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। सो इसमें हम 15 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो, आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें बोला है कि what is the rate of interest when gives which gives simple interest of two eighty rupees on a sum of 56,000 for 2 years, ठीक है। फिफ्टी सिक्स थाउजेंड पर दो वर्ष पश्चात किस दर से 280 साधारण ब्याज देय होगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपको गिवन क्या क्या है, देखो प्रिंसिपल आपको गिवन है जो कि है 56,000, ठीक है, 56,000 गिवन है। आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट तो फाइंड आउट करना है, है ना। और साथ में गिवन क्या है, टी की वैल्यू गिवन है 2 ईयर, ठीक है। और साथ में गिवन क्या है, आ, साथ में एस आई की वैल्यू गिवन है, सिंपल इंटरेस्ट की वैल्यू गिवन है जो कि है टू एट्टी रुपीज़, ठीक है। अगर आपने ये क्वेश्चन डिटेल में जानना होगा तो इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है सिंपल इंटरेस्ट का, वहाँ से आप सिंपल इंटरेस्ट का वीडियो देखें, आपको हर फॉर्मेट के क्वेश्चन क्लियर हो जाएँगे। एंड इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, आपको सिंपल इंटरेस्ट गिवन है और वैसे भी सिंपल इंटरेस्ट का जो फॉर्मूला रहता है वो रहता है P into R into T upon hundred, ठीक है। सो आपके पास जो जो वैल्यू गिवन है, तो एस आई की वैल्यू गिवन है वो है 280, ठीक है। ये इक्वल हो जाएगा पी की वैल्यू के, तो ये है 56,000 and R as it is रहेगा एंड टी रहेगा 2 और नीचे आ जाएगा 100, ठीक है। सो आप यहाँ से रीअरेंज करें और आर की वैल्यू फाइंड आउट करें। सो आपने ये क्वेश्चन करना है एंड आपने कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि ये जो ऑप्शन आपके पास गिवन है इनमें से राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ठीक है। सो इसको सॉल्व करिएगा एंड कमेंट बॉक्स में आपका इसका आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है आज ये जो आपके पास डाटा गिवन है उसका मोड बताना है। Mode of this data is, ठीक है, मोड हिंदी में बहुलक होता है, ठीक है। तो देखो आपके पास ऐसा डाटा गिवन होगा और आपने मोड बताना है, तो आपने क्या करना है, पहले पहले जो भी डाटा गिवन होगा उसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखिए। तो कैसे लिखेंगे, पहले 2 गिवन है, फिर आपके पास 3 गिवन है, फिर अगेन 3 गिवन है एक और यहाँ पर, ठीक है, 2 3 गिवन है, ठीक है। एंड आपके पास 4 कितने गिवन है, 4 गिवन है, 1 2 3, तो 3 बार जो है वो 4 गिवन है, ठीक है। सो ये आगे, उसके बाद आपके पास 5 गिवन है और 5 कितने हैं, अ, 2 बार गिवन है, ठीक है। सो 5 है, 2 बार गिवन, एंड लास्ट में 6 है एक, तो वो गिवन है, ठीक है। सो ये आपके पास डाटा गिवन है जिसको आपने इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया है। अब आपने देखना है कि मैक्सिमम टाइम कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि 4 जो है वो तीन टाइम, तीन बार आ रहा है, ठीक है। 4 जो है वो 3 टाइम जो है वो आ रहा है। सो बहुलक क्या होगा, मोड क्या होगा, ये होगा 4, 4 इसका राइट आंसर होगा। तो ऐसे आप मोड को चेक करते हैं, ठीक है। सो इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मार्क करिएगा क्योंकि मोड, मीडियन एंड मीन से जो है क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है the tenth term of AP. आपके पास एपी जो है वो दी हुई है, सो समांतर श्रेणी जो है वो दी हुई है आपके पास टू सेवन ट्वेल्व, ठीक है, two seven and twelve and so on so, ठीक है, ये गिवन है। तो देखो फर्स्ट टर्म जो होती है ना, इसको हम बोलते हैं ए, ठीक है, जो पहली टर्म गिवन होती है ये है टू। यहाँ पर हमें डी भी फाइंड आउट करना पड़ता है, तो डी कैसे फाइंड आउट करते हैं, जो सेकंड टर्म होती है उससे फर्स्ट टर्म को माइनस कर दो, मतलब सेवन से माइनस कर दो टू को, तो ये आ जाएगा फाइव आपके पास, ठीक है। अब क्योंकि आपको टेंथ टर्म निकालनी है, मतलब ए टेन निकालनी है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है A plus N minus one, ठीक है। तो एन की जो वैल्यू होती है वो, क्योंकि यहाँ पर आपको टेंथ टर्म फाइंड आउट करनी है ना, सो आपने टेन माइनस वन कर देना और यहाँ पर डी मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। सो ये आपके पास बन जाएगा फॉर्मूला, ठीक है। अब आप यहाँ पर ए की वैल्यू लिखो, टेन माइनस वन तो आप कर लोगे, और डी की वैल्यू भरो, आपके पास कैलकुलेट करके कुछ आंसर आएगा, ठीक है। सो आपने ऑप्शन से बताना है कि राइट आंसर कौन सा होगा, ठीक है। सो कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा कि राइट आंसर कौन सा होगा, ठीक है, इस फॉर्मूले का यूज़ करके, इस फॉर्मूले से आपका जो है वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। सो ऐसे आप टर्म्स को फाइंड आउट करोगे, ठीक है, इस फॉर्मूले से। जनरल फॉर्मूले की बात करें तो वो होता है, जनरल फॉर्मूला इक्वल होता है ए एन, ठीक है। यहाँ पर एन जो होती है वो टर्म होती है, ठीक है, नंबर ऑफ टर्म्स हो, टर्म, टर्म होती है, ठीक है। ये इक्वल होती है A plus N minus one into D, ठीक है। तो आपने जो भी टर्म फाइंड आउट करनी होती है वो एन होती है, ठीक है। एन में उस टर्म को लिखें, आपके पास वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following represent the perimeter of semi circle having radius R, ठीक है। अब सेमी सर्कल की जो पेरीमीटर होगा, पेरीमीटर क्या होता है, पेरीमीटर होता है टोटल लेंथ, ठीक है, पेरीमीटर होता है टोटल <clears throat> length. देखो यहाँ पर टोटल लेंथ होता है। अब यहाँ पर देखिए आपके पास गिवन क्या है, सेमी सर्कल, ठीक है, अर्धवृत्त। तो देखो वृत्त ये कंप्लीट होता है, ठीक है, एंड अर्धवृत्त मतलब यहाँ से हम हाफ कर देंगे तो, तो ये एक हाफ पोर्शन जो बचेगा इसका हमने पेरीमीटर लिखना है। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा इतना हिस्सा, ठीक है, ये बन जाएगा इतना हिस्सा अर्ध पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर। अब क्योंकि अगर कंप्लीट सर्कल की बात करें तो इसका पेरीमीटर होता है टू पाई आर, ठीक है, मतलब सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, वो पेरीमीटर भी बोलते हैं उसको, ठीक है। पेरीमीटर जो होता है वो सरकमफ्रेंस होता है सर्कल के केस में, ठीक है। तो ये होता है टू पाई आर. अब हमें सेमी पेरीमीटर पूछा हुआ है तो हमें इसका हाफ करना पड़ेगा, ये जो फुल सर्कल का पेरीमीटर होगा। तो टू से हाफ करेंगे तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास सिंपल क्या बच जाएगा, आपके पास बच जाएगा पाई आर, ठीक है। तो फुल ये जो हा सर्कल है इसका आ गया पाई आर की वैल्यू, ठीक है। कर यहाँ तक जो है ना ये वैल्यू आ गई आपके पास क्या, ये वैल्यू आ गई पाई आर, ठीक है। अब उसके बाद आपके पास देखो ये ऊपर वाली लाइन भी है, ठीक है, ये ऊपर वाली लाइन जो है इसका भी निकालना पड़ेगा लेंथ आपको, तो ये किसके इक्वल होगी, तो देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो वैल्यू होगी वो आर के इक्वल होती है, रेडियस होती है, ठीक है। सो और यहाँ से लेकर यहाँ तक भी क्या होगी, रेडियस होगी। सो रेडियस प्लस रेडियस क्या हो जाएगा, टू रेडियस हो जाएगा, मतलब टू are के इक्वल हो जाएगा। तो और वैसे भी अगर हम इस कंप्लीट, जैसे यहाँ पर ये कंप्लीट ये वाला चीज़ होगी, ठीक है, तो ये जो होती है वो डायमीटर ऑफ सर्कल होता है। तो डायमीटर ऑफ सर्कल किसका होता है, टू are के इक्वल, मतलब ट्वाइस ऑफ रेडियस होता है, ठीक है। और ये जो हाफ वाला ये जो बच गया ये पाई आर के इक्वल होगा, ठीक है। तो आपका option number B, option number B जो होगा वो सेम मैच खा रहा है इससे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सो ऐसे आप इसको फाइंड आउट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास ऑन सॉल्विंग दिस, आपके पास आंसर क्या होगा। So any number which has power in zero, so उसकी वैल्यू वन के इक्वल ही आती है, मतलब ए की पावर ज़ीरो इक्वल होगी वन के। ए में कुछ भी आप रख सकते हो, जैसे यहाँ पे थ्री रखा है, टू रखा है एंड फाइव रखा है, तो थ्री की पावर ज़ीरो प्लस टू की पावर ज़ीरो ब्रैकेट आगे आ जाएगा मल्टीप्लाई फाइव की पावर ज़ीरो, तो थ्री की पावर ज़ीरो किसके इक्वल आ गया, वन के, प्लस टू की पावर ज़ीरो वन के इक्वल, ठीक है, ब्रैकेट इंटू फाइव की पावर ज़ीरो वन, तो यह आ जाएगा कितना, वन प्लस वन, क्योंकि पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे तो ये टू के इक्वल आ जाएगा, वन बाहर मल्टीप्लाई है एंड वन, तो ये आ जाएगा टू इंटू वन टू, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है one twelfth question, the mean of first five whole number is, ठीक है, आपने प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखो पहले तो आपको निकालना पड़ेगा कि फर्स्ट फाइव होल नंबर कौन कौन से होते हैं। तो प्रथम पांच पूर्ण संख्याएं होती हैं, ज़ीरो से शुरू होती हैं whole number one two three four, ठीक है। तो ये पांच जो है होल नंबर आ गए। अब इनका सम करो, मीन कैसे फाइंड आउट करते हैं, जो भी आपके पास ऑब्जर्वेशन गिवन होती हैं उनका सम करो, तो मतलब zero plus one plus two plus three plus four, ठीक है। सो इनका सम जो आएगा वो आएगा equal four three seven two nine plus one ten. And total number, total number कितने हैं, मतलब टोटल संख्याएं कितनी गिवन है आपके पास, one two three four five, five संख्याएं गिवन है, उसको फाइव से डिवाइड कर दो, तो फाइव अपॉन टेन, तो ये टू के इक्वल आ जाएगा। सो ऑप्शन नंबर डी में टू दिया है, तो मतलब ऑप्शन नंबर डी is जो है राइट आंसर होगा, ठीक है। एंड मीन से जो है वो क्वेश्चन में बनता ही बनता है, JBT टेट में और नॉन मेडिकल टेट में, ठीक है। मीडियन, मीन और मोड, ठीक है, इनसे एक एक क्वेश्चन बनता ही है। नेक्स्ट है the sides of four triangles are given below, which of the following terms Forms a right angle triangle, ठीक है। तो हमने बताना है, आपके पास पेयर गिवन है यहाँ पर साइड्स के, आपने बताना है कि कौन सा पेयर, कौन सा, अ, कौन से जो साइड्स गिवन है आपके पास, पेयर नहीं है ये ट्रिपलेट है एक्चुअली। तो ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स होंगी, ठीक है। सो इसको फाइंड आउट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पाइथागोरस थ्योरम लगानी पड़ेगी, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल जो होता है ना वहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम चलती है। तो परपेंडिकुलर जो होता है पी, पी का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर वो इक्वल होता है हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के इक्वल, मतलब हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो होता है ये इक्वल होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसा लिखें, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, ठीक है। अगर ये इक्वल आते हैं तो आप बोल सकते हैं कि given triplet of sides are the sides of right angle triangle, ठीक है। तो जैसे आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन गिवन है, फर्स्ट ऑप्शन गिवन है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी आप परपेंडिकुलर को मान लो तो ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस, अब आगे ट्वेंटी टू गिवन है तो ट्वेंटी टू का स्क्वायर कर दो तो ये आ गया इज इक्वल टू, ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर। लास्ट वाला जो पेयर नंबर गिवन होगा उसको आप हाइपोटेन्यूज मान लो, ठीक है। सो आप इसको, इसको स्क्वायर करो, प्लस करो, फिर देखो कि इस स्क्वायर के इक्वल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा होगा तो वो ट्रिपलेट होगा राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स का, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो आप चेक करना इन सारे ऑप्शंस को, फिर बताना कि कौन सा ट्रिपलेट पेयर साइड्स का जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स हैं, ठीक है। तो ऑप्शन से बताना है आपने कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है X axis is also known as, ठीक है। एक्स एक्सिस को क्या बोला जाता है, एब्सिसा, ऑर्डिनेट, ओरिजिन या क्वाड्रेंट, ठीक है। हिंदी में एक्स एक्सिस को डैश कहा जाता है, ठीक है। तो देखो एक्स एक्सिस को भी अलग से नाम है और वाई एक्सिस का भी नाम है, ठीक है। तो एक्स एक्सिस का जो नाम है वो है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। एब्सिसा जो है वो एक्स एक्सिस को बोला जाता है, हिंदी में भुज बोलते हैं। एंड वाई को वाई एक्सिस का जो नाम होता है वो होता है ऑर्डिनेट, ठीक है। ऑर्डिनेट जो है वो वाई एक्सिस को बोला जाता है। तो ये जो दो नाम हैं अलग से होते हैं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के, ठीक है। नेक्स्ट है find the distance between the points two comma three and four comma one, four comma one, ठीक है। देखो बिंदु दो थ्री और चार एक के बीच दूरी ज्ञात करिए। तो जैसे आपके पास दो बिंदु गिवन होंगे तो उनके बीच में डिस्टेंस आप फाइंड आउट करिए इस फॉर्मूले से, ठीक है। अंडर डी डिस्टेंस जो होगा वो इक्वल होगा किसके इक्वल, डिस्टेंस यहाँ से इक्वल हो जाएगा आपके पास, ये आएगा X two ठीक है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है, इसके इक्वल। अब आपने एक्स टू जो है वो जैसे यहाँ पे टू और थ्री दिया हुआ है, तो देखो टू को आप मान लो एक्स वन, ठीक है, और थ्री को मान लो वाई वन, ठीक है, ऐसे। और जहाँ जैसे फोर और वन भी दिया हुआ है तो आप फोर को मान लो एक्स टू और वन को मान लो वाई टू, ठीक है। तो जैसे ये पेयर दिया हुआ है ना, तो इसमें एक्स वन वाई वन मानना है और सेकंड पेयर को एक्स टू वाई टू मानना है, ठीक है। इन वैल्यूज़ को आप इस फॉर्मूले में पुट करो, आप कैलकुलेट करो, फिर आपके पास डी की कुछ वैल्यू आएगी, वो होगा राइट आंसर, ठीक है। सो इसको भी आपने सॉल्व करना है, फिर ऑप्शन से बताना है मुझे कि राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपके पास गिवन है, इनको इनसे बताना है आपने कि राइट ऑप्शन कौन सा होगा, ठीक है। सो कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा कि राइट ऑप्शन कौन सा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if tan A is equal to cot B then A plus B is equal to, देखो आपके पास गिवन है tan A is equal to cot B, आपने बताना है ए प्लस बी जो है वो किसके इक्वल होगा, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, देखो टेन ए को तो आप एज it is रहने देंगे एंड कोट बी को आप चेंज कर देंगे, क्योंकि हमें पता है कि, कि कोई भी जैसे 90 पर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होता है तो वो चेंज हो जाता है। तो अगर हम देखें तो अगर बी को लिखें हम 90 माइनस बी, ठीक है, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, टेन में, ठीक है। ये टेन में, ये कोट बी को आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं टेन नाइनटीन माइनस बी, क्योंकि नाइन टेन नाइन्टी पर क्या होता है, टेन जो है वो चेंज हो जाता है किसमें, कोट में चेंज हो जाता है, ठीक है। टेन जो है ना ये चेंज हो जाएगा कोट में, और कोट जो है वो टेन में चेंज हो जाएगा कहाँ पर, 90 डिग्री पर, ठीक है। सो आप इस, इस कोट बी को, ये जो कोट बी लिखा हुआ है इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं टेन नाइनटीन माइनस बी, ठीक है। सो यहाँ से टेन से टेन कैंसिल, कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास A is equal to 90 degree minus B आ जाएगा, ठीक है। सो बी जो है माइनस में है, इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके आओ तो ये बन जाएगा आपके पास ए, ए प्लस बी, ठीक है, और ये इक्वल होगा 90 डिग्री के, ठीक है। सो ये ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो ये आ जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो 90 डिग्री जो होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है the cost of a flower vase is 120, if the shopkeeper sell it at a loss of 10% find the price at which it is sold, ठीक है। एक फूलदान की लागत मूल्य जो है वो 120 रुपये है, यदि दुकानदार इसे 10% हानि पर बेचता है तो इसका विक्रय मूल्य क्या होगा, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन जो है मैंने प्रॉफिट एंड लॉस की वीडियो कराई है मैथ की, तो उसमें प्रॉफिट एंड लॉस के हर टाइप के क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं, ठीक है। अगर आपने इसको डिटेल में जानना होगा तो उस वीडियो को आप देख लेना। ऐसे ही यहाँ से करवाता हूँ मैं, तो कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है फ्लावर वेस का, तो सीपी दिया हुआ है यहाँ पर एक सौ बीस, ठीक है। एंड लॉस जो हुआ है वो हुआ है दस प्रतिशत का, ठीक है। तो देखो ये जो लॉस होगा ना, जो भी हानि होती है वो क्रय मूल्य पर काउंट होती है, मतलब सीपी पर काउंट होगी। तो लॉस कितना होगा अगर हम नंबर में देखें तो ये होगा टेन परसेंट इंटू एक सौ बीस, ठीक है। तो टेन परसेंट को हम लिखेंगे, टेन परसेंट चेंज हो जाता है वन अपॉइंट टेन में, एंड ये आ जाएगा एक सौ बीस। तो यहाँ से ये कैंसिल आउट आपके पास बारह आ गया, मतलब लॉस जो हो रहा है बारह रुपये का हो रहा है। अगर क्रय मूल्य जो है, क्रय मूल्य जो है फ्लावर बेस का वो है एक सौ बीस रुपये एंड दुकानदार उसको बेचने पर बारह रुपये की हानि प्राप्त कर रहा है, तो वो उसने कितने रुपए में बेचा होगा, ठीक है। अगर लागत मूल्य जो है वो एक सौ बीस रुपये है एंड बारह रुपये की हानि हुई है, तो जो विक्रय मूल्य होगा ना, जो सेलिंग प्राइस होगा वो होगा एक सौ बीस से बारह को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा वन ज़ीरो एट, ठीक है। तो ये कौन से ऑप्शन में गिवन है, ये ऑप्शन नंबर सी में गिवन है। अगर आपने प्रॉफिट एंड लॉस के सारे टाइप के क्वेश्चन जानने हैं तो आप प्रॉफिट एंड लॉस की वीडियो मैथमेटिक्स प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ से आपको पता लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि under root one plus x upon one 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 four four is equal to thirteen upon twelve then the value of x will be, ठीक है। आपके पास ये आपके पास इक्वेशन गिवन है, ठीक है। इस इक्वेशन को आपने सॉल्व करना है, फिर x की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, क्योंकि आपके पास गिवन है वन प्लस एक्स अपॉन एक सौ चौतालीस, ठीक है, is equal to thirteen upon twelve, ठीक है। अब देखो आपका पहला काम क्या होगा, यहाँ पर आपका पहला काम क्या होगा कि ये जो अंडर रूट आपके पास गिवन है ना, स्क्वायर रूट जो गिवन है, इसको ख़त्म करना। तो इसको ख़त्म करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर भी स्क्वायर करना पड़ेगा और इस नंबर को भी स्क्वायर करना पड़ेगा। तो देखो स्क्वायर से तो ये अंडर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपके पास बच जाएगा x plus one plus x upon one four four is equal to तेरह का स्क्वायर, ठीक है। तो तेरह का स्क्वायर होता है एक, एक सौ उनहत्तर, ठीक है, वन सिक्सटी नाइन, और ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर फोर, ठीक है। सो यहाँ से आप एलसीएम लें तो ये बन जाएगा कितना, यहाँ से ये इसको एलसीएम से सॉल्व कर लें, ठीक है। तो ये बन जाएगा one four four plus x upon one four four, ठीक है। और ये सारा नंबर इक्वल होगा इसके, ठीक है। तो यहाँ से ये नीचे वाला कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास सिर्फ बच जाएगा एक्स बच जाएगा, one four four plus x is equal to ये ऊपर वाला बच जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा कितना, x is equal to one six nine minus one four four, और जब इसको माइनस करेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी ट्वेंटी फोर फाइव के इक्वल, ठीक है। सो ट्वेंटी फाइव इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है शून्य संख्या, संख्या शून्य है, ठीक है। The number zero is odd number, प्राइम नंबर, नेचुरल नंबर या होल नंबर, ठीक है। सो आपने बताना है। देखो ओड नंबर जो होते हैं वो वन थ्री फाइव ऐसे होते हैं, ठीक है। एंड प्राइम नंबर जो होते हैं वो टू से शुरू होते हैं, टू थ्री फाइव सेवन, ठीक है, ऐसे होते हैं। नेचुरल नंबर जो होते हैं वो वन टू थ्री फोर ऐसे होते हैं। और होल नंबर जो होते हैं वो होते हैं ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है, ज़ीरो से शुरू होते हैं। सो ज़ीरो कैसा हुआ, होल नंबर हुआ, तो मतलब ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल ट्वेंटी फोर है, ठीक है। इन संख्या इन संख्याओं का न्यूनतम संभव योग क्या है? The product of two whole number is twenty four, the smallest possible sum of these numbers is, ठीक है, तो आपने ये बताना है। देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो आप <clears throat> ट्वेंटी फोर के फैक्टर लिखो, ठीक है। तो जैसे वन इंटू ट्वेंटी फोर, तो ये भी ट्वेंटी फोर के इक्वल होता है। फिर टू इंटू ट्वेल्व, तो ये भी ट्वेंटी फोर के इक्वल होता है। फिर थ्री इंटू एट, तो ये भी ट्वेंटी फोर के इक्वल होता है। फिर six sorry four into six, ठीक है, फोर इंटू सिक्स, तो ये भी ट्वेंटी फोर के इक्वल होता है। फिर आता है, फिर रिपीट हो जाते हैं, आ, फिर एट इंटू थ्री, मतलब रिपीट होने शुरू हो जाते हैं, ठीक है। अब आपने ये जो फैक्टर लिख दिए ना, इनका प्लस करो, फिर देखो कि किसका जो है प्लस जो है करो, फिर देखो कि कौन से ऑप्शन से मैच हो रहा है। So one one plus twenty four, ये तो ट्वेंटी फोर के इक्वल ही आएगा, ठीक है, तो ऑप्शन में नहीं प्रेजेंट है, तो मतलब ये तो डिस्कार्ड हो गया। टू प्लस ट्वेंटी ट्वेल्व किसके इक्वल आएगा, ये आएगा फोर्टीन के इक्वल, तो ये भी ऑप्शन में नहीं गिवन है। थ्री प्लस एट जो होगा ये इक्वल हो जाएगा इलेवन के, तो ये भी ऑप्शन में गिवन नहीं है, ठीक है, तो ये भी डिस्कार्ड। सिक्स प्लस फोर, तो ये इक्वल हो जाएगा टेन के इक्वल, एंड ये ऑप्शन में गिवन है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। तो ऐसे आप ऐसे चेक करते हैं ऐसे क्वेश्चन को, ठीक है। पहले आप जैसे आपको प्रोडक्ट बोला है तो प्रोडक्ट में फैक्टर्स लिखिए उस नंबर के, फिर देखिए प्लस करके किस किन फैक्टर्स का सम जो है वो ऑप्शंस के इक्वल आ रहा है, ठीक है। तो एक ही फैक्टर का पेयर जो है वो निकल के आया है जिनका सम जो है वो टेन के इक्वल आ रहा है, ठीक है, तो टेन जो है राइट आंसर होगा। सो ऐसे आप क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करते हैं, ठीक है। नहीं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वहाँ पर हम नेक्स्ट नेक्स्ट Practice set को करेंगे, ठीक है। सो ये वीडियो को आप पूरा देखना, और ये ऐसे क्वेश्चन आपको JBT TET में और नॉन मेडिकल के टेट में आ, पूछे जाते हैं, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, thank you.